Hello one, this is CA Jyoti Garg. कैसे हैं आप सब? चलिए सर स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज जो हम क्विकली रिवाइज करने वाले हैं वो हमारा रहेगा sir audit of cooperative society. काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है सर, छोटे बड़े बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं इसके अंदर से। One of the very important topic that is audit of cooperative society. ठीक है बेटा, देख जब मैं बात करती हूँ कॉर्पोरेट सोसाइटी की ना, तो हमारे पास दो तरह की कॉर्पोरेट सोसाइटी हैं। एक तो है कॉर्पोरेट सोसाइटी, एक है multi state corporate society, right. और जो हम अपना चैप्टर शुरू करेंगे ना, सबसे पहले हम बात करेंगे मल्टी स्टेट कॉर्पोरेट सोसाइटी की, फिर मैं आऊँगी सर कॉर्पोरेट सोसाइटी पे। ठीक है sir, multi state corporate society कौन सी सोसाइटीज होती हैं जिनका काम किसी एक स्टेट के अंदर नहीं होता, एक से ज़्यादा स्टेट के अंदर होता है, उसको हम बोलते हैं sir multi state corporate societies, right. और उनके ऊपर कौन सा एक्ट लगता है? उनके ऊपर लगता है sir multi state corporate societies act 2002। ये एक्ट आप इसके प्रोविजन पढ़ोगे ना तो आपको समझ में आएगा कहीं ना कहीं ये एक्ट आपका कंपनीज एक्ट से इंस्पायर था, कंपनीज एक्ट 1956, राइट। चलिए सबसे पहले मैं बात करती हूँ बुक्स ऑफ अकाउंट की। सर देखो ऑडिट करना है तो बुक्स ऑफ अकाउंट तो चाहिए ना। तो sir multi state corporate societies के केस में कैसे बुक्स बनेंगी? कुछ भी डिफरेंट नहीं है, जैसे कंपनी के केसेस में बनती हैं कुछ वैसे ही बुक्स बनी है। That is जो भी मनी रिसीव और एक्सपेंडिचर किया जा रहा है उसके अकाउंट्स बनेंगे, जो सेल्स और परचेज किया जा रहा है उसके अकाउंट्स बनेंगे। अकाउंट्स इस तरीके से बनाने हैं कि वो एसेट्स और लाइबिलिटी को दिखाए। उसके अलावा अगर multi state corporate society sir अगर प्रोडक्शन मैन्युफैक्चरिंग के बिजनेस में है तो कॉस्ट रिकॉर्ड्स भी बनेंगे। Clear, these are the books जो बनेंगे। अब बात करते हैं सर ऑडिटर की। सर ऑडिटर कौन अपॉइंट हो सकता है? सिर्फ एक chartered accountant can be appointed as a auditor, clear. And disqualified, उसके अलावा कौन नहीं हो सकता सर? डिस्क्वालीफाइड पर्सन कौन कौन से हैं? आप ये पढ़ोगे तो आपको बार बार कंपनीज एक्ट का रिफ्लेक्शन आता रहेगा, लेकिन याद रखना एज it is same नहीं है, थोड़ा बहुत डिफरेंस है, थोड़ा बहुत मैच कर रहा है, तो ध्यान से पढ़ना, कंफ्यूज मत होना, क्योंकि जहाँ पे दो चीज़ें एक जैसी होती है तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो सर एक बॉडी कॉर्पोरेट नहीं हो सकती। उसके अलावा सोसाइटी का ऑफिसर या एम्प्लॉय उसका ऑडिटर नहीं हो सकता, या ऑफिसर या एम्प्लॉय का कोई एम्प्लॉय हो वो भी सर देखो सोसाइटी का ऑफिसर या एम्प्लॉय या उन ऑफिसर या एम्प्लॉय का कोई पर्सन, उसका कोई एम्प्लॉय, वो भी नहीं हो सकता सर सोसाइटी का ऑडिटर। उसके अलावा किसी भी पर्सन ने इनडेप्टनेस मतलब कम सोसाइटी से पैसे लिए हैं या फिर गारंटी दी है, इंडेप्टनेस या गारंटी दी है कितनी, एक हज़ार रुपये से ज़्यादा, राइट सर। एक हज़ार है, बच्चों को एक हज़ार तो फिर भी याद रह जाता है, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि एक हज़ार और उससे ज़्यादा था या फिर मोर देन वन थाउजेंड है। तो सर अगर किसी पर्सन ने इंडेप्टनेस लोन लिया हुआ है सोसाइटी से या फिर गारंटी दी हुई है किसी थर्ड पर्सन की, कितनी, एक हज़ार से ज़्यादा की, एक हज़ार तक है तो ऑडिटर बन सकता है, अदरवाइज नहीं, ठीक है सर। उसके बाद अपॉइंटमेंट कौन करेगा sir? Appointment board of first auditor का अपॉइंटमेंट बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करेंगे एक महीने के अंदर। कहाँ से सर? रजिस्ट्रेशन से। सर देखो जैसे कंपनी का रजिस्ट्रेशन होता है वैसे ही सोसाइटीज़ का भी रजिस्ट्रेशन होता है, कहाँ पे? रजिस्ट्रार के पास, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन के एक महीने के अंदर करना है। अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर नहीं कर पाए तो मेंबर्स करेंगे जनरल मीटिंग के अंदर, क्लियर। फर्स्ट ऑडिटर किसी ने भी अपॉइंट किया हो, ऑफिस कब तक हेल्ड करेगा sir? Till the conclusion of first AGM, right. Subsequent auditor, first auditor के बाद जो भी ऑडिटर अपॉइंट होता है उसको हम क्या बोलते हैं sir? Subsequent auditor. Subsequent auditor का अपॉइंटमेंट कौन करेगा? एजीएम के अंदर करेंगे तो सर मेंबर्स करेंगे, राइट। और कल सर कब को आ, कब तक अपॉइंटमेंट रहेगा सर? जिस एजीएम में उसका अपॉइंटमेंट हो रहा है ना, उसे नेक्स्ट एजीएम तक। कंपनी एक्ट वाला वो वाला प्रोविजन नहीं है कि पाँच साल तक या सिक्स एजीएम तक अपॉइंटमेंट होगी, यहाँ पे फ्लैट एक साल है भैया, इस एजीएम से लेके दूसरी एजीएम तक, क्लियर। अब आते हैं सर पावर एंड ड्यूटीज के बारे में। सर पावर एंड ड्यूटीज भी कहीं ना कहीं कंपनीज एक्ट से इंस्पायर्ड है, लेकिन डिफरेंट है, एज it is नहीं है, बस कुछ चीज़ें कम है, ठीक है सर। तो पावर एंड ड्यूटीज क्या है? ऑब्वियसली ऑडिटर है, ऑडिट तो तभी कर पाएगा जब उसके पास राइट हो बुक्स और ऑफ अकाउंट्स को असेस करने का। यस सर, उसके पास राइट है। उसके अलावा वो बुक्स ऑफ, सर देखो इंस्पेक्शन करेगा डॉक्यूमेंट्स का, इंक्वायरी तो पर्सन से ही करेगा ना। तो अगर लगता है ऑडिटर को किसी ऑफिसर या एम्प्लॉय के पास कोई इंफॉर्मेशन है तो वो भी ले सकता है। उसके अलावा सर, उसके अलावा ऑडिटर इंक्वायरी करेगा कुछ चार चीज़ों के बारे में। सर ये इंक्वायरी हम कंपनी ऑडिट के अंदर भी करते हैं, तो बस ध्यान रखना सेम पॉइंट है, बस एक पॉइंट नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो ऑडिटर को कुछ चीज़ों के बारे में इंक्वायरी करनी पड़ती है। किस किस चीज़ के बारे में? सबसे पहले उसे लोन और एडवांसेस के बारे में इंक्वायरी करना पड़ता है। क्या कि भैया लोन और एडवांसेस देते हुए कंपनी ने, सोसाइटी ने जो सिक्योरिटी ली है वो प्रॉपरली सिक्योर्ड है कि नहीं है। दूसरा, इसकी जो टर्म्स हैं, जो एग्रीमेंट है लोन एडवांसेस का, वो ऐसा तो नहीं है जो सोसाइटी को प्रेजुडाइज कर रहा हो, उसके इंटरेस्ट को प्रेजुडाइज कर रहा हो, ये चेक करना है। उसके अलावा करना है सर ऐसे ट्रांजैक्शन जो merely represented by the book entry, जैसे डेप्रिसिएशन, सर डेप्रिसिएशन का कोई सब्सटेंस थोड़ी ना होता है, वो खाली एक बुक एंट्री तो होती है। तो transaction which are represent merely book entry, वो कहीं सोसाइटी के इंटरेस्ट को प्रेजुडाइज तो नहीं कर रही, राइट सर। कोई एक पर्सनल एक्सपेंडिचर रिवेन्यू में तो नहीं डाला हुआ, ये चेक करना है। उसके अलावा सोसाइटी ने अपना कोई शेयर अलॉट किया हुआ है कैश बेसिस पे, लेकिन उस पर अभी तक कैश रिसीव नहीं हुआ, तो आपको चेक करना है क्या, क्या वो प्रॉपरली बुक ऑफ अकाउंट में रिफ्लेक्ट किया है कि नहीं किया। सर यहाँ बच्चों को प्रॉब्लम होती है कि सोसाइटी ने अगर कैश बेसिस पे शेयर इशू किया है और उसे कैश नहीं मिला तो ये गलत है। नहीं सर, हमें सिर्फ इंक्वायरी करना है कि कैश पे अगर शेयर अलॉट करना था और कैश रिसीव्ड नहीं हुआ तो भैया ये चीज़ प्रॉपरली बुक्स में आनी चाहिए, हमें देखना कि प्रॉपरली बुक्स में रिफ्लेक्ट है कि नहीं है, राइट सर। ये था जिस चीज़ों के बारे में ऑडिटर को इंक्वायरी करनी है, राइट। उसके बाद सर कुछ बहुत इंपॉर्टेंट तीन क्वेश्चन और बनते हैं आपके sir multi state corporate society के अंदर। That is, पहला है, तीन नहीं एक्चुअली चार क्वेश्चन बनते हैं <clears throat> sir. पहला, इसको मैं बाद में पढ़ाऊंगी, अभी मैं बात करूंगी सबसे that is the special audit of multi state corporate society की। सर अभी हम पढ़ के ऑडिट के बारे में, अब हम बात कर रहे हैं multi special audit. Sir special audit कब हो सकता है, स्पेशल ऑडिट कौन करवा सकता है? सर स्पेशल ऑडिट का ऑर्डर सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट दे सकती है, वो भी किस केस में, अगर वो किसी सोसाइटी के अंदर 51% या उससे ज़्यादा शेयर होल्ड करती है, या फिर किसी सोसाइटी के अंदर central government plus state government दोनों मिलके 51% या उससे ज़्यादा शेयर होल्ड करते हैं, या फिर स्टेट गवर्नमेंट किसी सोसाइटी के अंदर 51% या उससे ज़्यादा शेयर होल्ड करते हैं। सर जैसे गवर्नमेंट कंपनी का केस होता है ना, उसी तरीके से अगर किसी मल्टी स्टेट कॉर्पोरेट सोसाइटी के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट या दोनों ने मिलकर 51% या उससे ज़्यादा का पेड अप कैपिटल हेल्ड करके रखा है, तो इस केस के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट स्पेशल ऑडिट का ऑर्डर दे सकती है अगर उसको लगता है ये तीन चीज़ें। क्या कि सर जो सोसाइटी है वो सेल्फ हेल्प से मतलब अपने आप काम नहीं कर पा रही है, ठीक है सर। दूसरा, जिस तरीके से वो काम कर रही है उसकी वजह से पूरी की पूरी इंडस्ट्री, जिस इंडस्ट्री से वो बिलोंग करती है, वो पूरे के पूरे सर इंजर्ड हो रहे हैं, पूरे के पूरे सोसाइटी सफ-, पूरी की पूरी इंडस्ट्री सफ़र कर रही है उसकी वजह से, राइट। उसके अलावा उनको लगता है कि ये सोसाइटी इंसॉल्वेंट होने वाली है। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट किसी मल्टी स्टेट कॉर्पोरेट सोसाइटी के अंदर 51% या उससे ज़्यादा का शेयर रखती है, सर याद रखना 50% नहीं है, 51% या उससे ज़्यादा का है, सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट या दोनों गवर्नमेंट मिलके 51% या उससे ज़्यादा का शेयर रखती है और सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है क्या कि सोसाइटी सेल्फ है, खुद से काम नहीं कर पाएगी ठीक से, या फिर उसको लगता है कि जिस तरीके से वो काम कर रही है उसकी वजह से पूरी की पूरी इंडस्ट्री सफ़र कर रही है, या फिर उनको लगता है कि सर सोसाइटी इंसॉल्वेंट होने वाली है। इन तीनों ही केस में सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो स्पेशल ऑडिट का ऑर्डर दे सकता है। ठीक है सर, अब इसके रिगार्डिंग एक्शन क्या लिया जाएगा सर? जैसे ही स्पेशल ऑडिट हो जाएगा उसके ऊपर जो रिपोर्ट आएगी उसके बाद उस रिपोर्ट के ऊपर एक्शन लेने के लिए, नेसेसरी एक्शन लेने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चार महीने हैं। ठीक है, तो चार महीने में अगर चाहे तो वो उस पर एक्शन ले सकती है। अगर वो एक्शन नहीं लेना चाहती तो क्या होगा सर? अब जो ये स्पेशल ऑडिट रिपोर्ट है, जो स्पेशल ऑडिट जो हुआ उसकी जो रिपोर्ट आई है उसको हर पर्सन को भेज दिया जाएगा जिसके पास जनरल मीटिंग का नोटिस जाएगा। बात समझ पा रहे हो? यहाँ पे याद रखना सेंट्रल गवर्नमेंट के पास कितना टाइम है इस रिपोर्ट पे एक्शन लेने के लिए, चार महीने का। सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक्शन नहीं लेना तो सर जनरल मीटिंग का नोटिस जिस जिस पर्सन के पास जाएगा उस हर पर्सन के पास ये रिपोर्ट भी चली जाएगी। क्लियर? सर इस ऑडिट का एक्सपेंडिचर कौन बियर करेगा? सर देखो एक्सपेंडिचर डिटरमाइन सेंट्रल गवर्नमेंट करेगा, पे सोसाइटी करेगी। क्लियर? और अगर सोसाइटी ने पेमेंट नहीं करी तो this is like a arrear into the land revenue. जैसे मान लीजिए प्रॉपर्टी टैक्स ना दिया हो, कुछ उस तरीके से ट्रीट किया जाएगा। क्लियर? राइट। अब आ जाते हैं sir inquiry slash inspection by the central registrar. Sir special audit करवाता है सेंट्रल गवर्नमेंट, यहां हम बात कर रहे हैं इंक्वायरी या inspection by the central registrar. ठीक है सर, ये याद रखना, कंफ्यूज मत होना। दूसरी चीज सर देखो, एक ही मेरी बुक के अंदर, आपको समरी बुक के अंदर सर मैंने एक ही एक्सप्लेन किया हुआ है क्योंकि दोनों एज it is है, एक डिफरेंस है वो मैं आपको बता दूंगी। ठीक है सर, तो सेंट्रल रजिस्ट्रार ऑर्डर दे सकता है इंक्वायरी या इंस्पेक्शन का। अगर सर मैं खाली बात करूंगी अभी इंक्वायरी की, इंस्पेक्शन के बारे में बाद में बात करेंगे। Centre government sorry central registrar किसी मल्टी स्टेट कॉर्पोरेट सोसाइटी की इंस्पेक्शन का ऑर्डर दे सकता है अगर उसको रिक्वेस्ट किया है ये करने के लिए किसने, फेडरल ऑफ कॉर्पोरेट सोसाइटी जहां पे कॉर्पोरेट सोसाइटी रजिस्टर्ड है, ठीक है, या किसी भी क्रेडिटर ने, एक सिंगल क्रेडिटर भी इंक्वायरी के लिए बोल सकता है, या फिर one third of the board director, जितने भी बोर्ड डायरेक्टर उसमें से वन थर्ड ने जाकर रिक्वेस्ट करा है, या one fifth of the total members, total members का अगर वन फिफ्थ जाके भी रिक्वेस्ट करेगा तो सेंटर रजिस्ट्रार सोसाइटी के इंक्वायरी के लिए नोटिस दे सकता है। ठीक है सर, सिंपल सी बात है। तो आप किस किस चीज़ का इंक्वायरी करोगे? उसके बिजनेस के बारे में, उसके फाइनेंशियल पोजीशन के बारे में, उसके वर्किंग के बारे में। ठीक है, अच्छा एक बात बताओ, ऐसे ही चले जाओगे नोटिस देना पड़ेगा? उससे पहले पंद्रह दिन का नोटिस दिया जाता है, रजिस्ट्रार पंद्रह दिन का नोटिस देता है किसको, सोसाइटी को, कि भैया हम आ रहे हैं इंक्वायरी करने।
ठीक है सर, अभी इंक्वायरी करते हुए कौन कौन सी पावर है? सर देखो <clears throat> जो पर्सन इंक्वायरी करने जा रहा है उसके पास कौन कौन सी पावर है। पहली चीज पावर सर, उसके पास बुक्स, कैश, एसेट्स, प्रॉपर्टीज, इन सबको असेस करने का पावर है। ठीक है, बच्चों को बुक्स ऑफ अकाउंट तो याद रहते हैं, कैश और प्रॉपर्टीज और सिक्योरिटीज भूल जाते हैं, याद रखना ये भी है। उसके अलावा अगर कोई पर्सन है, अगर सोसाइटी को लगता है कि किसी पर्सन के पास कोई पावर है इन चीज़ों से रिलेटेड, या किसी पर्सन ने इन किसी डॉक्यूमेंट को, कैश को, सिक्योरिटी को या किसी प्रॉपर्टी को अपने पास रख रखा है, तो उस पर्सन को सम्मन देके, सम्मन का मतलब होता है कि सर बुला लेना अपने पास, उसे बुला सकते हैं। उसके अलावा सर एक बहुत इंपॉर्टेंट राइट क्या है कि इंक्वायरी के केस में ऑफिसर सोसाइटी को बोल सकते हैं, सोसाइटी के ऑफिसर्स को बोल सकते हैं कि वो सात दिन का नोटिस देके, एटलीस्ट सात दिन का नोटिस देके जर्नल मीटिंग बुलाए। अगर ऑफिसर चाहें सर, अगर इंक्वायरी के टाइम पे इंक्वायरी वाले ऑफिसर को लगता है कि जर्नल मीटिंग करवाने की नीड है, मेंबर्स के सामने सारी बात करने की नीड है, तो वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को बोल सकते हैं कि एटलीस्ट सात दिन का नोटिस देके जर्नल मीटिंग करवा लीजिए। अगर उन्होंने सात दिन के अंदर, सॉरी, अगर वो लोग नहीं बुलाते या रिफ्यूज़ कर देते हैं तो इस केस के अंदर वो ऑफिसर खुद भी मीटिंग हेल्ड करवा सकता है, जनरल मीटिंग। क्लियर, बात समझ में आई? तो क्या क्या पावर है बुक्स असेस करने की, सम्मन दे के बुलाने की किसी भी पर्सन को जिसके पास इंफॉर्मेशन है, उसके अलावा सम्मन दे के बुलाने की किसी भी पर्सन को जिसके पास ये सब कुछ एसेट्स, बुक्स, कैश, प्रॉपर्टी कुछ भी अगर उसके पास है, उसके अलावा जर्नल मीटिंग हेल्ड करवाने का राइट है। Clear sir? Sir देखो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चार महीने थे उस पर एक्शन लेने के लिए, सेंट्रल रजिस्ट्रार के पास तीन महीने हैं, जब भी रिपोर्ट उसके पास आ जाएगी तो उसके ऊपर एक्शन लेने के लिए, और जो भी रिपोर्ट आएगी उसको कम्युनिकेट कर दिया जाएगा सर किसके साथ, सोसाइटी के साथ, और उसके अलावा किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या किसी भी पर्सन को जिसको उस चीज़ की नीड है। बात समझ पा रहे हो? Clear sir? As it is ये मैंने आपको पढ़ाया किसका, इंक्वायरी का। सर इंस्पेक्शन में भी सेम चीज़ें हैं, बस एक चीज़ ये है कि एक क्रेडिटर को छोड़ के बाकी सब ऑर्डर कर सकते हैं किसके इंस्पेक्शन के लिए, बाकी एज इट इज़ है। ठीक है, राइट सर। यहाँ पे ना मैं आपका ध्यान बस ये लेके आना चाह रही हूँ, देख बेटा ऑडिट के अंदर जो सबसे बड़ी गलती होती है वो होती है क्वेश्चन आइडेंटिफिकेशन में, तो प्लीज़ यहाँ पे बच्चे जाके कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं। याद रखना मल्टी स्टेट कॉर्पोरेट सोसाइटी के अंदर एक तो ऑडिटर इंक्वायरी करेगा, अगर ऑडिटर के इंक्वायरी की बात हो रही है तो इन चार पॉइंट की बात हो रही है, स्पेशल ऑडिट की बात हो रही है तो इन पॉइंट्स के बारे में बात हो रही है, inquiry and inspection by the central registrar हो रही है तो इन सारी बातों के बारे में बात हो रही है। ये भी तो एक इंक्वायरी वाला पॉइंट है ना कि ऑडिटर को इन जनरल किन किन बातों के बारे में इंक्वायरी करना पड़ता है।
ठीक है। तो बच्चे के दिमाग में ना हम इतना बोल देते कि ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको ये वाली इंक्वायरी तो याद रहती है, वो ये वाली इंक्वायरी भूल जाता है, सबसे जर्नल वाली इंक्वायरी। तो पेपर में देखना, इंक्वायरी पढ़ते उछलना मत, देख लेना सेंट्रल रजिस्ट्रार का और इंक्वायरी करवा रहा है या ऑडिटर का बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है in case of the inquiry. तो इन चीज़ों के बारे में बात होगी, ठीक है। उसके अलावा सर एक last question multi state corporate society के ऊपर बनता है, that is वो क्या बनता है कि सर सोसाइटी के केस में ऑडिटर के ऑडिट रिपोर्ट कैसे जाएगा। बहुत सिंपल है, बस एक चीज़ है, यहाँ पे सोसाइटी की रिपोर्टिंग के अंदर हर चीज़ को क्लासीफाई कर दिया। यहाँ पे ऑडिटर को बताना है कि books of account true and fair view दे रहे हैं कि नहीं दे रहे, राइट। बैलेंस शीट के बारे में अलग से बताओगे, पीएनएल के बारे में अलग से इंफॉर्मेशन बताओगे, और उसके अलावा अगर किसी भी मैटर के बारे में आपने नेगेटिव कमेंट दिया है तो यहाँ भी आपको क्या देना पड़ेगा सर, रीजन। क्लियर। ये था आपका मल्टी स्टेट कॉर्पोरेट सोसाइटी। अब आ जाते हैं सर हमारे कॉर्पोरेट सोसाइटी के ऊपर। सर कॉर्पोरेट सोसाइटी के अंदर बेटा देख, जैसे वहां पे था ना सर, जैसे अभी हमने पढ़ा sir multi state corporate societies के ऊपर एक एक्ट लगता है, that is multi state corporate societies act 2002, right. लेकिन जब मैं बात करती हूँ कॉर्पोरेट सोसाइटी की, तो इसके ऊपर जो एक्ट लगता है that is corporate societies act 1912, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मजे की बात यह है कि सर देखो यहाँ पे पता है क्या, वैसे तो there is a central act, मतलब एक एक्ट है जो सारी की सारी सोसाइटीज़ पे लगता है, लेकिन फिर भी हर स्टेट के पास पावर है कि वो अपने स्टेट के अकॉर्डिंग उस एक्ट के अंदर थोड़ा बहुत चेंज कर सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे मल्टीपल ऐसे प्रोविजन मिलेंगे जो एज it is fix नहीं है कि अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट्स ने अलग अलग बातों पे अलग अलग बायलॉज दिए हैं। जैसे सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो sir multi state sorry corporate society का ऑडिट करवाने का रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है सर रजिस्ट्रार का। तो या तो रजिस्ट्रार खुद ऑडिट करता है या वो अपने बिहाफ पे किसी और को अपॉइंट करता है। तो सर कौन अपॉइंट हो सकता है सर, एक तो चार्टर्ड अकाउंटेंट, यस सर। उसके अलावा कुछ स्टेट्स के अंदर अलाउड है, जैसे महाराष्ट्र स्टेट्स के अंदर अलाउड है कि जिन पर्सन के पास डिप्लोमा होल्डिंग है, मतलब गवर्नमेंट डिप्लोमा देती है उन पर्सन को जिनको कॉर्पोरेट सोसाइटी के अकाउंटिंग के बारे में नॉलेज होती है, तो जिन पर्सन के पास वो डिप्लोमा होता है वो भी कॉर्पोरेट सोसाइटी के ऑडिटर अपॉइंट हो सकते हैं। सर वैसे बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी रजिस्ट्रार की है ऑडिट करने की, अगर रजिस्ट्रार या तो खुद करता है या अपने बिहाफ पे अपॉइंट करता है। क्लियर। अपॉइंट कौन करता है सर, रजिस्ट्रार। ये पॉइंट हम यहाँ पढ़ते हैं, रजिस्ट्रार शैल ऑडिट एंड या तो वो खुद ऑडिट करता है या cause to be audited by some person authorised by an audit in writing once in every year. हर साल वो एक पर्सन को अपॉइंट करता है। Clear sir. अब आया रेमुनरेशन के बारे, तो सर रेमुनरेशन डिसाइड कौन करता है, रजिस्ट्रार डिसाइड करता है। पे कौन करता है सर, सोसाइटी। क्लियर।
अब sir books of account, sir देखो मल्टी स्टेट कॉर्पोरेट सोसाइटी के अंदर एकदम क्रिस्टल क्लियर लिखा हुआ था कौन कौन से बुक्स बनानी है, लेकिन कॉर्पोरेट सोसाइटी के अंदर उतना क्लियर नहीं है। उन्होंने बोल दिया सर बस इस तरीके से बुक्स बनाना कि सारी के सारे रिसीप्ट्स, एक्सपेंडिचर, एसेट्स और लाइबिलिटी, सेल्स और परचेज के बारे में इंफॉर्मेशन मिल सके। बाकी उसको कैसी बुक्स बनानी है उसके रिगार्डिंग हर स्टेट हो सकता है कुछ अपने बायलॉज दे। रेस्ट जे सर कुछ स्टेट्स के अंदर कुछ रजिस्टर्स को बनाना मैंडेटरी होता है सोसाइटीज़ के लिए, जैसे प्रॉपर्टी एंड इन्वेस्टमेंट रजिस्टर। इनके अंदर क्या होता है, जितनी भी इन्वेस्टमेंट्स और जितनी भी प्रॉपर्टीज होती है उन सबको मेंटेन किया जाता है। Fixed deposit register, surety register की सोसाइटी ने अगर किसी की श्योरिटी प्रोवाइड करी है उसके बारे में रजिस्टर मेंटेन किया जाता है, एंड अदर रजिस्टर। तो मैं ये बोल सकती हूँ कि सर देखो पेपर के अंदर आए क्वेश्चंस कौन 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 से इन्फॉर्मेशन, कौन कौन से बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करने हैं, तो सर एक काम करना, बेसिक इन्फॉर्मेशन लिखाना, उसके अलावा लिखाना कि there some statutory register that can be maintain by the society if the state required. तो उसके कुछ एग्जाम्पल याद कर लेना। क्लियर? चलिए सर अब हम बात करते हैं सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट की। देखो सर इस सोसाइटी वाले पार्ट के ऊपर ना देख इसका ऑडिट भी ना बाकी ऑडिट की तरह ही होता है, लेकिन जब बात आती है कॉर्पोरेट सोसाइटी की तो सर इनका स्ट्रक्चर जब बाकी बिजनेस से थोड़ा अलग है तो इनके ऑडिट को करते हुए देर सम स्पेसिफिक फीचर्स। जैसे सबसे पहला सर ये आपको पता है जब आप ये स्पेसिफिक फीचर्स पढ़ोगे ना तो कुछ फीचर्स तो बहुत जर्नल हैं और कुछ आ, कुछ फीचर्स ऐसे हैं जिनके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है, मतलब एज ए टेक एक पॉइंट बना के पूछ लिया कि इस केस में आप एज ए ऑडिटर क्या एक्शन लोगे। ठीक है, सबसे पहले मैं बात करूंगी ओवर ड्यू डेट्स की। ऑडिटर का रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इंश्योर करे कि सारे के सारे ओवर ड्यू डेट्स ठीक से क्लासिफाइड हो। क्लासिफाइड सर दो कैटेगरी में सारे भी ओवर ड्यू, ओवर ड्यू डेट्स कौन से होते हैं सर? मान लीजिए कोई डेटर है, कोई डेप्ट था, उसका ड्यू डेट आ गया पेमेंट करने का, ठीक है, कोई ड्यू था, कोई डेटर था जिसको पेमेंट करनी चाहिए थी सर तीस जुलाई को, लेकिन अभी तक पेमेंट नहीं करी, ठीक है, तो उसको बोलते हैं ओवर ड्यू, मतलब ड्यू हो गया अभी तक पेमेंट नहीं की तो बिकम the over due, right. तो सर जितने भी ओवर ड्यू डेट्स हैं सोसाइटी उसको दो पार्ट्स में डालती है, एक ऐसे जो छः महीने से लेके पाँच साल तक ओवर ड्यू है, मतलब जिनको ओवर ड्यू है छः महीने से ज़्यादा और पाँच साल तक हो गए उनको डालोगे, और एक कैटेगरी डालते हैं ऐसे ओवर ड्यू जो ओवर ड्यू है मोर देन फाइव ईयर्स। तो इन दो कैटेगरी में डिवाइड करना है और ऑडिटर को इंश्योर करना होता है कि प्रॉपर तरीके से क्लासिफाइड हुए हैं कि नहीं हुए, इनके रिगार्डिंग प्रोविजंस बने हैं कि नहीं बने। ठीक है सर। दूसरी चीज़ सर, जो ये ओवर ड्यू डेट्स है ना, जिनकी ड्यू डेट आ गई लेकिन अभी तक पेमेंट नहीं आई, तो उनके रिगार्डिंग जितना भी इंटरेस्ट बुक होगा ना वो कैश बेसिस पे होगा। Quite logical. तो सर ये बोला गया है कि अगर इंटरेस्ट का, अ, इनकम काउंट करते हुए अगर किसी ओवरड्यू डेट से कोई इंटरेस्ट इनकम जो अकर है लेकिन रिसीव नहीं हुई, उसको कभी भी प्रॉफिट में कंक्लूड नहीं करना चाहिए, उसको एक्सक्लूड कर देना चाहिए। कहाँ से सर? प्रॉफिट से। बात समझ पा रहे हो कि अगर कोई ओवरड्यू डेट से कोई इंटरेस्ट अभी तक रिसीव नहीं हुआ तो आप अक्रूअल बेसिस पे बुक नहीं करोगे, आप कैश बेसिस पे बुक करोगे। अगर आपने बुक किया हुआ है तो उसको एक्सक्लूड करना पड़ेगा कहाँ से सर? प्रॉफिट से। ठीक है सर। अब आया बैड डेट्स की बारी कि एक सोसाइटी के अंदर बैड डेट्स को कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है। तो सर बैड डेट्स करने का प्रोविज़न करने का जो राइट है, वैसे जर्नल राइट तो मैनेजिंग कमेटी ही मिलके देख लेती है कि किस डेटर को उनको अब बैड डेट में डालना है और किनको नहीं डालना। लेकिन कुछ स्टेट्स में क्या होता है, कुछ स्टेट्स की गवर्नमेंट ने बता रखा है कि बैड डेट्स आइडेंटिफाई करते हुए आपको ऑडिटर से सर्टिफिकेट भी लेना पड़ेगा कि भैया हम इन इन डेटर्स को बैड डेट्स में डाल रहे हैं, जैसे महाराष्ट्र के अंदर। ठीक है, अगर आपके स्टेट गवर्नमेंट ने कुछ और नहीं बोला हुआ तो भैया सिंपल लॉजिक क्या है, मैनेजिंग डायरेक्टर आइडेंटिफाई करती है कि किन किन डेटर्स को बैड डेट्स में डालना है। क्लियर सर? ये बहुत सिंपल प्रोविजन है। एसेट्स और लायबिलिटी का इवैल्यूएशन आप कैसे करोगे, जैसे हर जगह करते हो कि ठीक से वैल्यूएशन हुआ है कि नहीं हुआ, सारे के सारे इंक्लूड हैं कि नहीं है, डेप्रिसिएशन चार्ज हुआ है कि नहीं हुआ, प्रॉपरली कैपिटलाइज किया है कि नहीं किया, ये सारी चीज़ें, राइट। दूसरा ऑडिट को चेक करना है कि सोसाइटी जो काम कर रही है एज पर उसके ऑब्जेक्टिव के अकॉर्डिंग काम कर रही है कि नहीं कर रही, और काम करते हुए सारे के सारे लॉज एंड रेगुलेशन सर जो एक्ट के अंदर लिखा हुआ है उसके अलावा अगर स्टेट ने कोई बाय लॉज दिए हैं उन सब के साथ कंप्लाई हो रहा है कि नहीं हो रहा। ठीक है सर। एक और इम्पॉर्टेंट प्रोविजन देखो सर, सोसाइटी काम करती है अपने मेंबर्स के लिए और सारे मेंबर्स मिलके काम करते हैं। ठीक है सर। बेसिकली सोसाइटी बनी किस उस पे बेसिस पे? सोसाइटी क्या है सर, एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, इसे मॉडल ऑफ द बिजनेस, जहाँ पे सब लोग मिलके काम करते हैं एक दूसरे के लिए, ताकि आउटसाइडर और मिडलमैन को एलिमिनेट करके एक दूसरे के पर्सन का ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट करवा सके। ठीक है सर। तो अगर मेंबर्स, सोसाइटी ने अपने मेंबर्स को जितने भी लोन दिए हैं उनकी पेमेंट, उनकी रीपेमेंट आ रही है कि नहीं आ रही रेगुलरली, ये चेक करने के लिए ऑडिटर को क्या चेक करना पड़ता है सर? ऑडिटर को चेक करना पड़ता है उनके मेंबर्स का पासबुक। Clear sir. उसके अलावा एक बहुत ही important question, that is special report to registrar. Sir देखो, ऑडिट रिपोर्ट तो जाती ही जाती है, लेकिन कुछ केसेस के अंदर स्पेशल रिपोर्ट भी जाती है। इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है कि किस केस के अंदर कॉर्पोरेट सोसाइटी को डायरेक्ट रिपोर्ट देना पड़ता है या फिर डायरेक्ट रिपोर्ट कब दी जाती है। ठीक है सर।
अगर इनमें से कुछ भी हो रहा है तो इस केस के अंदर क्या होगा, ऑडिटर एक स्पेशल रिपोर्ट देगा रजिस्ट्रार को। क्या क्या, अगर उसको लग रहा है कि सर सोसाइटी या जो मैनेजिंग कमेटी है वो अपने पर्सनल बेनिफिट के लिए काम कर रही है, ना कि ना मेंबर्स के लिए, ठीक है सर, या कोई फ्रॉड हो रहा है, या उनको लगता है कि मिसमैनेजमेंट हो रहा है सर, या फिर सर सोसाइटी सब लोगों के लिए काम ना करके किसी पर्टिकुलर ग्रुप के लिए काम कर रही है। अगर इसमें से कुछ भी हो रहा है तो इस केस के अंदर ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो रजिस्ट्रार को स्पेशल रिपोर्ट दे, ठीक है सर। नेक्स्ट है एसेट्स क्लासिफिकेशन। सर देखो, ऑडिटर को खाली ये ही चेक नहीं करना होता कि डेटर्स का क्लासिफिकेशन ठीक से हुआ है कि नहीं हुआ। एक और बहुत इंटरेस्टिंग सा पॉइंट है डेट कि सर ऑडिटर ना ऑडिट करने के बाद अपने एग्जामिनेशन के बेसिस पे अपने एग्जामिनेशन के बेसिस पे सोसाइटी को एक क्लास प्रोवाइड करती है, जैसे category A B C D, right. और यहाँ पे क्या बोला जाता है कि जब भी वो क्लास प्रोवाइड करे ना सोसाइटी को, तो ऑडिटर को बहुत ध्यान से वो क्लास प्रोवाइड करनी होती है, because अगर सोसाइटी को लगता है कि जो ऑडिटर है उसने जो क्लासिफिकेशन दिया है वो सही नहीं है, तो वो रजिस्ट्रार को जाके अपील कर सकती है। फिर रजिस्ट्रार ऑडिटर को डायरेक्शन दे सकता है कि भैया अपनी क्लासिफिकेशन को ठीक करो। बात समझ पाए? इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, ये तीनों पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है sir, right, this is also important. और लास्ट सर, कभी भी ऑडिटर अपना ऑडिट रिपोर्ट खुद से फाइनल नहीं करती। फाइनल करने से पहले वो ड्राफ्ट को डिस्कस करती है कमेटी के साथ, उसके बाद ही वो अपने ऑडिट रिपोर्ट को फाइनल करती है। क्लियर? उसके अलावा सर there some restrictions, सारी की सारी इंपॉर्टेंट है, सबके ऊपर अलग से केस स्टडी आ सकती है। पहला सर शेयर होल्डिंग, एक सोसाइटी अपने मेंबर को मैक्सिमम कितना शेयर इशू कर सकती है? अगर नंबर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो twenty percent of the share, और वैल्यू से देखें तो सर थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा नहीं कर सकती। Maximum twenty percent number of the shares या फिर one thousand rupees value of the share, यही इशू कर सकती है। क्लियर? हाँ, लेकिन कोई मेंबर, सर देखो एक सोसाइटी के अंदर दूसरी सोसाइटी भी, दूसरी कॉर्पोरेट सोसाइटी भी मेंबर हो सकती है, तो अगर कोई और मेंबर कॉर्पोरेट सोसाइटी है तो सोसाइटी को फिर भी इनसे ज़्यादा शेयर इशू हो सकते हैं, अदरवाइज किसी और को नहीं, इतने ही शेयर। सर हम बात कर रहे हैं कि एक सोसाइटी मैक्सिमम कितने शेयर्स अपने मेंबर्स को इशू कर सकती है, तो sir this is the number, ठीक है, नंबर के बेसिस पे ट्वेंटी परसेंट, वैल्यू के बेसिस पे थाउजेंड रुपीज़, इससे ज़्यादा नहीं कर सकती। लेकिन हाँ, अगर कोई सोसाइटी दूसरी सोसाइटी का मेंबर है तो उसको, अगर रजिस्टर्ड सोसाइटी है तो उसको ज़्यादा कर सकते हो, उसके अलावा किसी और को नहीं, ठीक है। मतलब कोई इंडिविजुअल है उसको नहीं, सोसाइटी है उसको कर सकते हो, राइट सर। दूसरा है लोन। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं अगर सोसाइटी ने लोन दिया है तो सर वो सिर्फ अपने मेंबर्स को ही लोन देगी, अगर मेंबर के अलावा वो देना चाहती है तो वो किसी और सोसाइटी को ही दे सकती है, वो भी with the sanction of registrar, उसके बिना नहीं, ठीक है सर। या तो अपने मेंबर्स को देगी, मेंबर के अलावा अगर किसी और को देना चाहती है तो वो सिर्फ किसी सोसाइटी को ही दे सकते हैं, कोई, कोई कॉर्पोरेट सोसाइटी को ही दे सकते हैं with the approval of registrar. And sir loan same बात, अपने मेंबर से ही लेन सक, ले, लोन ले सकती है, लेकिन किसी नॉन मेंबर से भी ले सकती है but with the restrictions, right. अब हम बात करते हैं sir appropriation of the profit कि भैया एप्रोप्रिएशन ऑफ the profit का मतलब है कि प्रॉफिट को डिवाइड करने से पहले सोसाइटी को अपने प्रॉफिट का कुछ शेयर ट्रांसफर करना पड़ता है जनरल रिजर्व में, उसके बाद ही वो उस शेयर को डिवाइड कर सकती है एज ए डिविडेंड या एज ए बोनस, ठीक है सर, बात समझ पा रहे हो। अब सर एक बात बताओ, अब उसने जो जर्नल रिजर्व में डाल दिया, इस जर्नल रिजर्व को किस किस पर्पस के लिए यूज कर सकते हो? इस जर्नल रिजर्व को सोसाइटी यूज कर सकती है किस चीज़ के लिए, वर्किंग कैपिटल की तरह, ठीक है, या फिर यूज कर सकती है सर किसी पब्लिक पर्पस के लिए, अपने सोसाइटी के ऑब्जेक्टिव को बढ़ाने के लिए, इंकरेज करने के लिए, क्लियर। उसके अलावा सोसाइटी चाहे तो अपने जर्नल रिजर्व को इन्वेस्ट भी कर सकती है, लेकिन सर एक इन्वेस्ट, एक कॉर्पोरेट सोसाइटी सिर्फ इन्हीं चार जगह पे इन्वेस्ट कर सकती है, इसके अलावा नहीं, ठीक है। इन्वेस्टमेंट कहाँ कहाँ की जा सकती है सर? इन्वेस्टमेंट कर सकती है एक सोसाइटी बैंक के अंदर, कैसा बैंक? सेंट्रल कॉर्पोरेट बैंक या स्टेट कॉर्पोरेट बैंक या other corporate bank. Central corporate bank, state corporate bank या अदर कॉर्पोरेट बैंक। लेकिन सर अदर कॉर्पोरेट बैंक में इन्वेस्ट करने से पहले अप्रूवल लेना पड़ता है रजिस्ट्रार का, ठीक है सर। उसके अलावा आपका इंडियन ट्रस्ट एक्ट का जो सेक्शन 20 के अंदर जो स्पेसिफिक सिक्योरिटीज है, एक्चुअली सर आपका इंडियन ट्रस्ट एक्ट का सेक्शन 20 के अंदर ना एक लिस्ट ऑफ सिक्योरिटी दे रखी है और they are very safe securities, right. तो इनके अंदर सोसाइटी इन्वेस्ट कर सकती है। उसके अलावा किसी और सोसाइटी के अंदर, किसी और कॉर्पोरेट सोसाइटी के अंदर भी इन्वेस्ट कर सकती है। उसके अलावा जहां गवर्नमेंट अलाउ करे वहां कर सकती है। बात समझ पा रहे हो सर? जर्नल रिजर्व क्या कोई भी अमाउंट अगर सोसाइटी इन्वेस्ट करना चाहती है तो सिर्फ यहीं पे कर सकती है। कहाँ कहाँ पे? बैंक्स में, वो भी कैसे बैंक? कॉर्पोरेटिव बैंक, ठीक है, या तो सेंट्रल कॉर्पोरेटिव बैंक होगा या स्टेट कॉर्पोरेट बैंक होगा या फिर कॉर्पोरेटिव बैंक होगा, राइट। उसके अलावा इंडियन ट्रस्ट एक्ट के सेक्शन 20 के अंदर जो स्पेसिफिक सिक्योरिटीज़ हैं उनके अंदर कर सकती है। उसके अलावा किसी और सोसाइटी के अंदर कर सकती है जिसकी लाइबिलिटी लिमिटेड होती है। उसके अलावा सर लास्ट लाइन लाइन तो हर जगह लिख दी जाती है कि जहां गवर्नमेंट अलाउ करे वहां कर सकती है। बात समझ पाए। उसके अलावा सर चैरिटेबल पर्पस की अगर बात करें तो सोसाइटी मैक्सिमम कितना चैरिटी में डाल सकती है, ten percent of net profit. Net profit का मतलब होता है प्रॉफिट के अंदर से जर्नल रिजर्व को माइनस कर दो, उसके बाद जो बचता है उसका मैक्सिमम टेन परसेंट कर सकती है, वो भी with the sanction of registrar. Clear sir? और कुछ स्टेट के अंदर एजुकेशन फंड के अंदर पैसे डालना कंपलसरी होता है। एक चीज याद रखना, एक पॉइंट बोलूंगी, और जो चीज आप अपना एजुकेशन फंड में डालते हो ना तो वो प्रॉफिट का एप्रोप्रिएशन नहीं होता बल्कि चार्ज ऑन प्रॉफिट होता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है अगर आपने कुछ एजुकेशन फंड में डाला है तो उसको अपने प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर आप एज ए एक्सपेंडिचर डालोगे, ठीक है। तो इसका क्या बेनिफिट क्या रहता है सर? इसका बेनिफिट ये रहता है इसके ऊपर आपको टैक्स बेनिफिट मिल जाएगा, एक्सपेंडिचर बन गया ना। अगर एप्रोप्रिएशन का पार्ट रहता है तो टैक्स काटने के बाद जो प्रॉफिट बचता है उसको एप्रोप्रिएट किया जाता है, ठीक है। तो जो एजुकेशन फंड में अमाउंट जाता है this is the charge on profit, ना कि ना एप्रोप्रिएशन। एमसीक्यू आ सकता है और बच्चे भूल सकते हैं, ठीक है। अच्छा एक और चीज, सॉरी सॉरी मेरा रह गया, पॉलिटिकल पार्टी के केस में, और sorry multi state corporate society के केस में, मल्टी स्टेट कॉर्पोरेट सोसाइटी इससे पहले जो हम डिस्कस कर रहे थे वो कभी भी किसी पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन नहीं दे सकते, ये याद रखना, राइट सर। ये थी रिस्ट्रिक्शंस। उसके बाद आ जाते हैं कुछ बेसिक टॉपिक पे, लास्ट टॉपिक के ऊपर, डेट is corporate society का ऑडिट करते हुए ऑडिटर की क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, राइट सर। देखो अगर हम बात करें ना राइट एंड ड्यूटीज़ की, तो जो इतना पार्ट है तो बहुत इजी है। मुझे जो इंटरेस्टिंग लगता है वो लगता है सर ये कुछ तीन पॉइंट, ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट। तो पहले तो फटाफट ये वाला पॉइंट देख लेते हैं, ऊपर वाली बातें, जर्नल बातें हैं सर कि ऑडिटर की क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसकी। सर पहले तो राइट की बात करते हैं, उसके पास क्या क्या राइट है कि सर हर टाइम वो बुक्स असेस कर सकते हैं, सिंपल राइट, कोई भी इंफॉर्मेशन ऑब्टेन कर सकते हैं। उसके अलावा सर जब भी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी की ऑडिट खत्म होने के बाद वो रिपोर्ट सबमिट कर दे किसको, सोसाइटी को और रिस्पेक्टिव अथॉरिटीज़ को, जैसे रजिस्ट्रार, राइट सर। और वो अपनी रिपोर्ट में क्या क्या लिखेगा, जर्नल बातें, जो सर जर्नली ऑडिटर लिखता है कि sir books of account true and fair view दे रही है कि नहीं दे रही, ठीक है। दूसरा उसके अकॉर्डिंग सारी की सारी इंफॉर्मेशन बुक्स के अंदर आ रही थी कि नहीं आ रही थी, profit and loss account true and fair view दे रहा है कि नहीं दे रहा, किस चीज़ का, प्रॉफिट एंड लॉस का, balance sheet true and fair view दे रही है कि नहीं दे रही, किस चीज़ का, स्टेट ऑफ अफेयर का on a given date, books of account जो बनानी चाहिए थी वो एज पर एक्ट बनी है कि नहीं बनी, और financial statements book of account के साथ मैच कर रही है कि नहीं कर रही। Sir these are the some basic point.
राइट, जो ऑडिटर को अपने ऑडिट रिपोर्ट में लिखने होते हैं। और अगर इसमें से किसी भी पॉइंट में नेगेटिव कमेंट जाना है तो विद रीजन जाएगा, राइट सर। यहाँ तक था बहुत सिंपल, जो जर्नली ऑडिटर का रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, जो हमने कंपनी एक्ट में भी देखा है। लेकिन सर यहाँ पे ना कुछ तीन पॉइंट एक्स्ट्रा हैं जो मुझे लगता है कि जब पेपर में आएंगे तो बच्चे इनको इग्नोर कर सकते हैं। सर सबसे पहला क्या है कि इन सब के अलावा ऑडिटर को एक शेड्यूल, एक रिपोर्ट और इशू करनी होती है जिसके अंदर कुछ ट्रांजैक्शंस की लिस्ट जाती है। मैंने क्या बोला, इस रिपोर्ट के अलावा ऑडिटर को एक शेड्यूल भी लगाना पड़ता है अपनी ऑडिट रिपोर्ट के अंदर। पेपर के अंदर आए schedule by the auditor in case of the corporate society तो लिख पाओगे ना। शेड्यूल के अंदर क्या जाता है, शेड्यूल के अंदर कुछ ट्रांजैक्शंस की लिस्ट जाती है। सबसे पहले उन सारी ट्रांजैक्शन की लिस्ट जाती है जो ऑडिटर को लगता है कि वो as per law and regulation नहीं की गई है, ठीक है सर। उसके अलावा ऐसा कोई भी अमाउंट जो बुक्स में आना चाहिए था लेकिन बुक में नहीं आया, कोई भी ऐसी प्रॉपर्टी या एसेट जो ऑडिटर को लगती है कि जो बैड डेट होनी चाहिए थी लेकिन कंपनी ने नहीं की, या फिर कोई भी material irregularity regarding the expenditure, या फिर कोई मनी जो सोसाइटी को मिलनी चाहिए थी या सोसाइटी को पे करनी थी उसके रिगार्डिंग अगर कोई भी इरेगुलरिटी है तो उसके बारे में लिखेंगे। एनी अदर मैटर्स। बात समझ पा रहे हो सर? अगर लगता है कि कोई transaction as per law and regulation नहीं की गई, उन सारी ट्रांजैक्शन की लिस्ट आएगी। उसके अलावा कोई भी अमाउंट जो बुक्स में आना चाहिए था लेकिन नहीं आया, उसके अलावा कोई भी अगर एसेट्स या प्रॉपर्टी लगता है बैड डेट्स होनी चाहिए थी लेकिन नहीं की हुई, उसका लिस्ट में डाल दोगे सर। उसके अलावा अगर कोई भी इरेगुलरिटी रिगार्डिंग the expenditure या मनी, तो सर वो भी बुक्स में आएगा। वो भी कहाँ पे जाएगा, आपके शेड्यूल के अंदर जाएगा। बात समझ पा रहे हो? तो sir these are the list. अगर सर एक बात बताओ, लेकिन ज़रूरी तो नहीं है किसी सोसाइटी में ये सब कुछ हो, बिल्कुल ये सब तो गड़बड़ है। हो सकता है कोई सोसाइटी बहुत अच्छी है, सब कुछ बहुत बढ़िया है, तो सर इस केस में हम देते हैं नील रिपोर्ट। अगर ऊपर में से कोई भी मैटर नहीं है तो ऑडिटर जो रिपोर्ट देगा उसको हम बोलते हैं सर नील रिपोर्ट। बात समझ पाए? पेपर के अंदर एक क्वेश्चन अगर आया कि एमसीक्यू कॉर्पोरेट सोसाइटी के केस में ऑडिटर को एक शेड्यूल देना पड़ता है, तो वो आप लिख पाओगे ना शेड्यूल कौन कौन सा है, ठीक है। एक शेड्यूल देना पड़ता है, उसके अलावा दो सेट ऑफ क्वेश्चंस के आंसर भी करने पड़ते हैं जिसको हम बोलते हैं ऑडिट मेमो। सर दो सेट ऑफ क्वेश्चंस होते हैं जिनको हम बोलते हैं ऑडिट मेमो। फर्स्ट पार्ट के अंदर जर्नल क्वेश्चन होते हैं जो सारी की सारी सोसाइटीज पे एप्लीकेबल होते हैं, और दूसरा सेट ऑफ क्वेश्चन बहुत स्पेसिफिक पर्टिकुलर सोसाइटी पे एप्लीकेबल होते हैं, सब पे नहीं, right sir. Last narrative form submit to the chairperson. Sir एक बात बताओ, अब जो सोसाइटी का चेयरपर्सन है वो आपकी पूरी की पूरी रिपोर्ट तो पढ़ेगा नहीं, तो इसीलिए उसके पास थोड़ी टाइम की प्रॉब्लम होती है। तो ऑडिटर क्या करता है, अपनी ऑडिट रिपोर्ट का एक नरेटिव फॉर्म उसको देता है जहाँ पे हर चीज़ बहुत समराइज फॉर्म में होती है। इसके, इस रिपोर्ट के नरेटिव फॉर्म के अंदर दो पार्ट होते हैं, part one and part two.
पार्ट टू के अंदर जितनी भी रेगुलर चीज़ें हैं वो आती है और पार्ट वन के अंदर जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे अगर ऑडिटर को लगता है कि यहाँ पे सोसाइटी कोई गड़बड़ कर रही है, कोई नेगेटिव कैश फ्लो हो रहे हैं, कोई भी ऐसी चीज़ जिसका इम्पैक्ट पड़ रहा है उनके फाइनेंशियल पोजीशंस के ऊपर, ठीक है, कोई भी ऐसी चीज़ जिसका इम्पैक्ट पड़ रहा है सॉल्वेंसी के ऊपर, राइट, उसके अलावा कोई भी गलती हो रही है उसके रिगार्ड और जिसका इम्पैक्ट कहाँ पे चल रहा है पड़ रहा है सर, प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर। तो इन सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों के ऊपर, इन सब के इम्प्रूवमेंट के रिगार्डिंग पॉइंट देता है कहाँ पे सर, पार्ट वन के अंदर। बात समझ पाए? तो ऑडिटर की अगर मैं ऑडिट रिपोर्ट की बात करूँ, in case of the society, multi state corporate society के अंदर सिंपल था, in case of the society अगर मैं बात करूँ रिपोर्टिंग की तो सर जर्नल ऑडिट रिपोर्ट जाती है। उसके अलावा दे दिया जाता है एक शेड्यूल जिसके अंदर ये सारी ट्रांजैक्शंस आती हैं, अगर हैं तो, अगर नहीं है तो नील रिपोर्ट दिया जाता है। उसके अलावा sir auditor two set of questionnaire का भी आंसर करता है, सेट वन एंड सेट टू, ठीक है। उसके अलावा चेयरपर्सन को जो रिपोर्ट इशू की जाती है उसको बोलते हैं नरेटिव फॉर्म ऑफ रिपोर्ट, ठीक है। उसके दो पार्ट होते हैं, part one and part two. Part two में जर्नल इन्फॉर्मेशन रूटीन चीज़ें आती हैं, लेकिन पार्ट वन के अंदर जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो सोसाइटी के बिजनेस को और अच्छे से बढ़ाने में काम करेंगी, प्रॉफिटेबिलिटी को बढ़ाने में काम करेंगी, उस चीज़ के बारे में बात करते हैं। बात समझ में आए सर? ये था आपका कॉर्पोरेट सोसाइटी। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है बिकॉज इसके ऊपर छोटे बड़े हर टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं, बहुत सारे, ठीक है। मेरे फेवरेट अगर मैं बात करूँ तो स्पेशल फीचर, ठीक है। उसके अलावा मुझे ये रिपोर्ट्स वाला पार्ट बहुत पसंद है। रिस्ट्रिक्शंस आर ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. उसके बाद से special audit, inquiry and inspection, and ये वाला पॉइंट बिकॉज इसमें गड़बड़ करने के बहुत चांसेस हैं, ठीक है, राइट। तो सर ये था आपका कॉर्पोरेट सोसाइटी। उसके अलावा कोई भी ऑडिट के अंदर प्रॉब्लम है तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो मेरे नंबर पे, ठीक है। उसके अलावा आप मुझे ईमेल कर सकते हो सर, आप मुझे मेरे नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं C A jyoti garg audit classes, ठीक है सर। कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज़ पूछ लेना। चलिए, all the best and take care, see you.